Hello children, this is Anjum Sheikh, teacher working at Government Middle School, Dunda, Block Darsima, District Raipur, Chhattisgarh. So children, आपने क्लास सिक्स में एक स्टोरी पढ़ी थी lesson five Alice In Wonderland और इन दिस लेसन जो आज हम पढ़ने वाले हैं इसमें हम उस स्टोरी के आगे का पार्ट टू पढ़ने वाले हैं। So let's start. Today we are going to read lesson five Alice In Wonderland part two. In book six you have read that Alice dreamed of a strange land of animals. आपने क्लास सिक्स में पढ़ा था कि एलिस जो है वो एनिमल के एक स्ट्रेंज लैंड में पहुंच गई थी। She fell into a rabbit hole और वो एक रैबिट होल में रैबिट का पीछा करते हुए गिर गई थी। And followed the rabbit to its dining hall और रैबिट का पीछा करते हुए वह इसके डाइनिंग हॉल में पहुंच गई थी। There she drank a liquid and became very small after that वहां पर उसने एक ड्रिंक पी लिया था और वो बहुत ही स्मॉल छोटी हो गई थी। आफ्टर that इस स्टोरी के आगे अब हम इसमें पढ़ने वाले हैं। Okay children, well the next thing Alice found was a little cake with the words eat me marked on it. अब look at the picture, table में एक केक रखा हुआ है ना, उसमें ईट मी लिखा है बच्चों। यहाँ पर मार्क्ड मीन्स होता है चिन्हित या अंकित और गैस मीन्स अनुमान लगाना। तो अच्छा, द नेक्स्ट थिंग, जो अगली बात Alice found was a little cake, जो अगली बात हुई वो ये हुई कि एलिस को एक छोटा सा केक मिला विद द वर्ड्स, उसमें लिखा हुआ था ईट मी, अंकित किया हुआ था उसमें। So she sat there and ate it up, इसलिए वह वहां बैठ गई और उसने उसे खा लिया। And then guess what happened to her, और इसके बाद अनुमान लगाओ कि उसे क्या हुआ होगा, क्योंकि ये स्ट्रेंज ड्रीम है, उसमें कुछ भी हो सकता है। जब उसने ड्रिंक पिया तो वो बहुत छोटी हो गई थी, अब उसने केक खाया है। She grew and grew and grew, वह बढ़ने लगी और बढ़ने लगी और बढ़ने लगी। Taller than she was before, taller means होता है बच्चों अधिक लंबी, या टॉल का कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म है ये, तो पहले से अधिक लंबी हो गई और बहुत लंबी हो गई। टॉलर देन एनी चाइल्ड, वह इतनी लंबी हो गई कि किसी भी बच्चे की हाइट उतनी हो, नहीं होती, वह बहुत ज्यादा लंबी हो गई।
Taller than any grown up person, किसी वृद्धि किए हुए या ग्रोथ किए हुए एक सामान्य व्यक्ति से भी बहुत ज़्यादा उसकी हाइट हो गई। Taller and taller, just look at the picture. वह लंबी होती चली गई, लंबी होती चली गई। आप पिक्चर देखिए, उसमें एलिस कितनी लंबी हो गई। Which Alice would you like the best? कौन सी एलिस आपको पसंद आई?
टाइनी
एलिस जो एक डॉल के साइज की थी, छोटी, no longer than a doll, और, और अ वेरी टॉल एलिस,
बहुत लंबी सी एलिस जो घर की छत छूने लगे वैसी Alice.
Touching the ceiling of the roof. वह इतनी लंबी हो गई कि उस, वह उस रूम की सीलिंग को, छत को टच करने लग गई। पुअर एलिस, बेचारी Alice. What do you think, आप क्या सोचते हैं? What was she happy to find herself tall enough to reach the table and get the key to unlock the door, और to be too small to get through the door? आप क्या सोचते हैं कि वह इतनी अधिक लंबी हो गई कि वह छत को छूने लगी और उसका हाथ टेबल तक पहुंचने लगा और वो उस की को प्राप्त करके डोर को अनलॉक कर सकती थी, तब वो खुश हुई, या फिर वह बहुत स्मॉल हो गई और इतनी स्मॉल होकर वह उस, अ, डोर से बाहर जा सकती थी।
टाइनी
Well, she could do that. अच्छा, तो उसने यही किया। But do you think she could get out of the door?
tiny
पर आप क्या सोचते हैं कि
क्या आपको लगता है कि वह टाइनी डोर से बाहर निकल सकी?
She could only just manage to lie flat, put her head down on the floor and look out through the door. वह सिर्फ अपने आप को मैनेज करके लेट सकती थी, but her head down on the floor, लेकिन उसका सिर जो है वह फ्लोर में टच हो रहा था, झुक गया था, and look out through the door, और वह उस दरवाजे से सिर्फ बाहर की ओर देख सकती थी, झांक सकती थी। पुअर चाइल्ड, बेचारी बच्ची। She sat down on the floor, वह फ्लोर में बैठ गई, and wept bitterly. Wept bitterly means अत्यधिक दुखी होकर रोना। वह फ्लोर पर बैठ गई और बहुत दुखी होकर रोने लगी। She wept and wept and wept, वह रोती गई, रोती गई, रोती गई। Her tears ran down like a river and very soon there was a large pool of tears in the room. उसकी, उसके जो आंसू थे वह एक नदी की तरह वहां पर फ्लोर में गिरने लगे और जल्दी ही वहां पर एक बड़ा सा
आंसुओं का पुल बन गया।
सडनली, अचानक, the white rabbit entered the room. अचानक वाइट जो खरगोश है रैबिट, वह उस कमरे में प्रवेश किया। He was dressed up to go somewhere वह कहीं जाने के लिए ड्रेस्ड अप यानी कि रेडी था, तैयार था।
He had gloves in one hand and watch in the other hand.
उसके एक हाथ में एक छोटा पंखा और एक हाथ में ग्लोव था और साथ ही एक वॉच भी थी उसके दूसरे हाथ में। बच्चों और फैन का आप पिक्चर देख सकते हैं।
Gloves
तो ये ग्लोव्स यानी हाथ में पहनने वाले दस्ताने और एक छोटा पंखा जिसे कि हम हाथ से हवा कर सकते हैं। He was looking at his watch वह अपनी वॉच को देख रहा था muttering to himself I am late oh I am late muttering यानी होता है बड़बड़ाते हुए। तो वह बड़बड़ाते हुए अपनी वॉच को देख रहा था और अपने आप से कह रहा था, शिकायत कर रहा था कि मैं बहुत लेट हो गया हूँ, मुझे बहुत देर हो गई है। He did not notice Alice उसने एलिस को नोटिस नहीं किया मतलब उसने एलिस पर ध्यान नहीं दिया। Alice requested him please sir और एलिस उसको रिक्वेस्ट कर रही थी please sir the white rabbit was so frightened on hearing the voice white rabbit जो है, वो बहुत डर गया, क्योंकि उसने एलिस की आवाज़ जब वो सुनता है that he dropped his fan and gloves
ran away.
through the door frightened यानी डरा हुआ ड्रॉप्ड यानी गिरा दिया। वह एलिस की आवाज़ सुनकर डर गया और उसने अपने हाथ के में जो उसने रखा था ग्लोव्स और फैन वो नीचे गिरा दिया। Alice took a deep sigh बच्चों साई यानी होता है विलाप, यानी बहुत दुखी होकर रोना। लो मीन्स लुक एलिस एक गहरी सांस लेती है और विलाप करती रहती है। टुक अप the fan वह
And began to fan herself.
वह फैन उठाती है और अपने आप को फैन करने लगती है, हवा करने लगती है। And lo lo means look और देखो क्या होता है। What happened क्या हुआ? With the movement of the fan she got smaller and smaller and in a minute she was just about the size of a mouse. जैसे जैसे वो पंखे से हवा करने लगी, वह छोटी होती गई, छोटी होती चली गई और अंत में वह एक स्मॉल छोटे से चूहे के साइज की हो गई। In the pool of tears a mouse was already swimming. उस आंसुओं के तालाब में एक चूहा पहले से ही तैर रहा था। Alice was also swimming with him. Alice भी उसके साथ तैरने लगी। How did Alice become small? Alice small कैसे हुई? आपको तो पता है, जैसे जैसे वो पंखा करने लगी वो स्मॉल होने लगी। They came out of the pool and both were wet. वे दोनों पूल से बाहर आने की कोशिश करने लगे और वे दोनों पूल से बाहर आए और दोनों भीगे हुए थे। There were other creatures in that swimming pool like a dodo, a duck and an eaglet. उस पूल में और भी जंतु थे जैसे कि एक डोडो, एक डक और एक पिगलेट। डोडो मीन्स होता है बच्चों एक विलुप्त पक्षी जो उड़ नहीं सकता था। Alice heard them talking about a party in the garden outside and she thought. Alice ने सुना कि वे गार्डन में एक पार्टी होने वाली है, उसके बारे में बात कर रहे थे और उसने सोचा। तो बच्चों, how was the story? जिस तरह आप क्लास सिक्स में इस स्टोरी का फर्स्ट पार्ट पढ़े थे, ये सेकंड पार्ट था और इसका थर्ड पार्ट हम पढ़ेंगे क्लास एट्थ में। Okay children, now exercises. Put a cross mark against the statement which are not true about Alice. यहाँ पर आपको टिक करना है, टिक मार्क लगाना है, राइट या wrong. Alice did not eat the cake, it is wrong, तो यहाँ पर आप रॉन्ग पुट करेंगे। When Alice ate the cake she grew taller, right. The door of the room was too small for Alice to get out, right. Alice talked to the white rabbit and he helped her, wrong, तो यहाँ पर आप क्रॉस करेंगे। Next exercise, write the names of all those who were swimming in the pool of tears. जो भी पूल में तैर रहे थे उन सभी के आपको यहाँ पर नाम लिखने हैं। Alice, Dodo, duck, eaglet and mouse. Complete the table to tell what Alice could do in the Wonderland and what she could not. Select the phrases from the list. यहाँ पर बच्चों आपको कुछ लिस्ट दी गई है, उन लिस्ट में वर्ब फ्रेजेस दिए गए, उसमें से लेकर जो एलिस कर सकती थी वो आप कुड वाले कॉलम में लिखेंगे और जो वो नहीं कर सकती थी वो could not वाले कॉलम में लिखेंगे। तो eat the cake, Alice cake खा सकती थी। Look through the door outside, वह दरवाजे से बाहर की ओर देख सकती थी। लाई ऑन the floor, फर्श पर लेट सकती थी। गेट आउट थ्रू डोर, वह डोर से बाहर नहीं जा सकती, तो ये could not वाले कॉलम में लिखा है। अनलॉक the door, door खोल नहीं सकती थी। ग्रो टॉल, अपने मन से वो लंबी नहीं हो सकती थी। Find the words from the box that can complete the sentence sentences correctly. Drank up, grown up, ate up, torn up and wake up. So Montu was naughty when he was a boy. He is a smart and तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों? What is the right answer? Grown up. Grown up person now. B, Meenu was very sad to find her drawing book torn up when she came home. C, always wake up at 5 in the morning. D, Ahmed's mother was happy because he
Drank up.
all the milk. तो बच्चों ये आपको बनाना है। Now there is a homework. List out some verb phrases which are used daily. For example, stand up, sit down, ऐसा ही वर्ब फ्रेजेस आपको ढूंढने हैं और ढूंढ के लिस्टिंग करने हैं। Okay children, goodbye, see you soon.